कुरिंथियों के नाम पॉलुस प्रेरित की दूसरी पत्री अध्याए एक पॉल उसकी ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से मसीह यीशु का प्रेरित है और भाई तीमुत्युस की ओर से परमेश्वर की उस कलीसिया के नाम जो कुरिंथुस में है और सारे अख्या के सब बवित्र लोगों के नाम हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु इशु मसी की ओर से तुम्हें अनुग्रह और शान्ती मिलती रहे हमारे प्रभु इशु मसी के परमेश्वर और पिता का धन्यवात हो चुतया का पिता और सब प्रकार की शान्ती का परमेश्वर है वो हमारे सब क्लेशों में शान्ती देता है, ताकि हम उस शान्ती के कारण जो परमेश्वर हमें देता है, उन्हें भी शान्ती दे सकें, जो किसी प्रकार के क्लेश में हो, क्योंकि जैसे मसीह के दुख हमको अधिक होते हैं, वैसे ही हमारी शान्ती भी मसीह के द्वारा अधि और यदी शान्ती पाते हैं, तो ये तुम्हारी शान्ती के लिए है, जिसके प्रभाव से तुम धीरच के साथ उन कलेशों को सह लेते हो, जिने हम भी सहते हैं, हमारी आशा तुम्हारे विशे में द्रिड है, क्योंकि हम जानते हैं, कि तुम जैसे दुखों के वैसे ही शान् हे भाईयो हम नहीं चाहते कि तुम हमारे उस क्लेश से अन्जान रहो जो आसिया में हम पर पड़ा कि ऐसे भारी बोज से दब गए थे जो हमारी सामर्थ से बाहर था यहां तक कि हम जीवन से भी हात धो बैठे थे वरन हमने अपने मन में समझ लिया था कि हम पर मृत्यू की आज्या हो चुकी है कि हम अपना भरोसा न रखें वरन परमेश्वर का जो मरे हुँँ को जिलाता है उसी ने हमें ऐसी बड़ी मृत्यू से बचाया और बचाएगा और उससे हमारी ये आशा है कि वो आगे को भी बचाता रहेगा और तुम भी मिलकर प्रार्थना के द्वारा हमारी सहायता करोगे कि जो वर्दान बहुतों के द्वारा हमें मिला उसके कारण बहुत लोग हमारी ओर से धन्यवाद करें क्योंकि हम अपने विवेक के इस गवाही पर घमंड करते हैं कि जगत में और विशेश करके तुम्हारे बीच हमारा चरित्र परमेश्वर के योग्य ऐसी पवित्रता और सच्चाई सहित था जो शारी रिक्यान से नहीं परंथ परमेश्वर के अनुग्रह के साथ था हम तुम्हें और कुछ नहीं लिखते केवल वो जो तुम पढ़ते या मानते भी हो और मुझे आशा है कि अंत तक भी मानते रहोगे जैसा तुम में से कितनों ने मान लिया है कि हम तुम्हारे घमंड का कारण है वैसे तुम भी प्रभू येश्व के दिन हमारे लिये घमंड का कारण ठहरोगे और इस भरोसे से मैं चाहता था कि पहले तुम्हारे पास आऊं कि तुम्हें एक और दान मिले और तुम्हारे पास से होकर मा की दुनिया को जाऊं और फिर मकी दुनिया से तुम्हारे पास आँ और तुम मुझे यहुदिया की ओर कुछ तूर तक पहुँचा इसलिए मैंने जो ये इच्छा की थी तो क्या मैंने चंचलता दिखाई या जो करना चाहता हूँ क्या शरीर की अनुसार करना चाहता हूँ कि मैं बात में हां हां भी करूं और नहीं नहीं भी करूं परमेशवर सक्चा गवाह है कि हमारे उस वचन में जो तुम से कहा हां और नहीं दोनों पाई नहीं जाती क्योंकि परमेशवर का पुत्र यिशु मसी ही जिसका हमारे द्वारा अर्थात मेरे और सिल्वानुस और तिमुत ही उसके द्वारा तुम्हारे बीच में प्रचार हुआ उसमें हाँ और नहीं दोनों ना थी परंथु उसमें हाँ ही हाँ हुई क्योंकि परमेश्वर की जितनी प्रतिग्याएं हैं वे सब उसी में हां के साथ है इसलिए उसके द्वारा आमीन भी हुई कि हमारे द्वारा परमेश्वर की महिमा हो और जो हमें तुम्हारे साथ मसीह में द्रिड करता है और जिसने हमें अभिशेक किया वही परमेश्वर है जिसने हम पर छाप भी कर दी है और बयाने में आत्मा को हमारे मनों में दिया मैं परमेश्वर को गवा करता हूँ कि मैं अब तक कुरिंधुस में इसलिए नहीं आया कि मुझे तुम पर तरस आता था ये नहीं कि हम विश्वास के विशय में तुम पर प्रभुता जताना चाहते हैं परन्तु तुम्हारे आनंद में सहायक हैं क्योंकि तुम विश्वास ही से स्थिर रहते हो अध्याए दो मैंने अपने मन में यही ठान लिया था कि फिर तुम्हारे पास उदास होकर ना हो क्योंकि यदि मैं तुम्हें उदास करूँ तो मुझे आनंद देने वाला कौन होगा केवल वही जिसको मैंने उदास किया और मैंने यही बात तुम्हें इसलिए लिखी कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरे आने पर जिनसे आनंद मिलना चाहिए मैं उनसे उदास हूँ क्योंकि मुझे तुम सब पर इस बात का भरोसा है कि जो मेरा आनंद है वही तुम सब का भी है बड़े कलेश और मन के कष्ट से मैंने बहुत आस बहा बहा कर तुम्हें लिखा इसलिए नहीं कि तुम उदास हूँ परन्तु इसलिए कि तुम उस बड़े प्रेम को जान लो जो मुझे तुम से है और यदि किसी ने उदास किया है तु मुझे ही नहीं वरन कि उसके साथ बहुत कड़ाई ना करू कुछ-कुछ तुम सब को भी उदास किया है ऐसे जन के लिए ये तंग जो भाईयों में से बहतों ने दिया बहुत है इसलिए इससे ये भला है कि उसका अपराद क्षमा करो और शान्ती दो ना हो कि ऐसा मनुष्य बहुत उदासी में टूप जाए इस कारण मैं तुम से विनिती करता हूँ कि उसको अपने प्रेम का प्रमान दो क्योंकि मैंने इसलिए भी लिखा था कि तुम्हें परकलू कि सब बातों के मानने के लिए तैयार हो की नहीं जिसका तुम कुछ ख्षमा करते हो उसे मैं भी ख्षमा करता हूँ क्योंकि मैंने भी जो कुछ ख्षमा किया है यदि किया हो तो तुम्हारे कारण मसीह की जगे में होकर ख्षमा किया है कि शैतान का हम परदाव ना चले क्योंके हम उसकी युक्तियों से अंजान नहीं और जब मैं मसीह का सूसा मचार सुनाने को द्रुआस में आया और प्रभू ने मिरे लिए एक द्वार खोल दिया तो मेरे मन में चैन ना मिला इसलिए कि मैंने अपने भाई तितुस को नहीं पाया सोन से विदा होकर मैं मकी दुनिया को चला गया परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो मसीह हमें सदा हमको जय के उत्सव में लिये फिरता है और अपने ज्ञान का सुगंध हमारे द्वारा हर जगह पहलाता है क्योंके हम परमेश्वर के निकट उधार पाने वालों और नाश होने वालों दोनों के लिए मसीह के सुगंध है कितनों के लिए तो मरने के निमित मृत्यु की गंध और कितनों के लिए जीवन के निमित जीवन की सुगंध और इन बातों के योग्य कौन है क्योंकि हम उन बहुतों के समान नहीं जो परमेश्वर के वचन में मिलावट करते हैं परन्तु मन की सच्चाई से और परमेश्वर की ओर से परमेश्वर को उपस्थित जान कर मसीह हमें बोलते हैं अध्याय तीन क्या हम फिर अपनी बढ़ाई करने लगे या हमें कितनों की नाई सिफारिश की पत्रियां तुम्हारे पास लानी या तुमसे लीनी है हमारी पत्री तुम ही हूँ जो हमारे हिर्दयों पर लिखी हुई है और उसे सब मनुष्य पही चानते और पढ़ते हैं ये प्रकट है कि तुम मसीह की पत्री हो जिसको हमने सेवकों की नाई लिखा और जो सियाही से नहीं परन्तु जीवते परमेश्वर के आत्मा से पत्थर की पठियों पर लिखी है हम मसीह के द्वारा परमेश्वर पर ऐसा ही भरोसा रखते हैं ये नहीं कि हम अपने आप से इस योग्य हैं कि अपनी ओर से किसी बात का विचार कर सकें पर हमारी योग्यता परमेश्वर की ओर से है जिसने हमें नई वाचा के सेवक होने के योग्य भी किया शब्द के सेवक नहीं वरन आत्मा के क्योंकि शब्द मारता है पर आत्मा जिलाता है और यदे मृत्यू की वो वाचा जिसके अक्षर पत्थरों पर खोदे गए थे यहां तक तेजो माई हुई कि मूसा के मूपर के तेज के कारण जो खटता भी जाता था इसराइल उसके मूपर द्रिष्टी नहीं कर सकते थे तो आत्मा की वाचा और भी तेजो माई क्यों ना होगी क्योंकि जब तोशी ठहराने वाली वाचा तेजो माई थी तो धर्मी ठहराने वाली वाचा और भी तेजो माई क्यों ना होगी और जो तेजो माई था वो भी उस तेज के कारण जो उससे बढ़कर तेजो माई था कुछ तेजो माई न ठेरा क्योंकि जब वो जो घटता जाता था तेजो माई था तो वो जो स्थिर रहेगा और भी तेजो माई क्यों न होगा सो ऐसी आशा रखकर हम हियाव के साथ बोलते हैं मूसा की नाई नहीं जिसने अपने मुम पर परदा डाला था ताके इस्राइली उस घटने वाली वस्तु के अंत को न देखें परंत वे मतिमंद हो गए क्योंकि आज तक पुराने नियम के पढ़ते समय उनके हृदयों पर वही परदा पढ़ा रहता है पर वो मसीह में उठ जाता है और आज तक जब कभी मूसा की पुस्तक पढ़ी जाती है तो उनके हृदय पर परदा पढ़ा रहता है परंत जब कभी उनका हृदय प्रभू की ओर फिरेगा तब वो परदा उठ जाएगा प्रभु तो आत्मा है और जहां कहीं प्रभु का आत्मा है वहाँ स्वत तंत्रता है परन्तु जब हम सबके उगाडे चेहरे से प्रभु का प्रता इस प्रकार प्रकट होता है जिस प्रकार दरपण में, तो प्रभु के द्वारा जो आत्मा है, हम उसी तेजस्पी रूप में अंश-अंश करके बदलते जाते हैं अध्याय चार इसलिए जब हम पर ऐसी दया हुई, कि हमें ये सेवा मिली, तो हम हियाव नहीं छोड़ते परन्तु हमने लज्जा के गुप्त कामूं को त्याग दिया, और न चतुराई से चलते, और न परमेश्वर के वचन में मिलावट करते हैं परन्तु सत्य को प्रकट करके परमेश्वर के सामने हर एक मनुष्य के विवेक में अपनी भलाई बैठाते हैं परन्तु यदि हमारे सुसमाचार पर परदा पड़ा है, तो वो नाश होने वालों ही के लिए पड़ा है और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुध्ध को इस संसार के इश्वर ने अंधी कर दी है ताकि मसीह जो परमेश्वर का प्रती रूप है, उसके तेजो मैं सुसमाचार का प्रकाश उन पर न चमके क्योंकि हम अपने को नहीं परन्तु मसी यश्व को प्रचार करते हैं, कि वो प्रभू है और अपने विशे में ये कहते हैं, कि हम येश्व के कारण तुम्हारे सेवक हैं इसलिए कि परमेश्वर ही है जिसने कहा कि अंधकार में से जोती चमके और वही हमारे हिरदयों में चमका कि परमेश्वर की महिमा की पहचान की जयोती येशू मसी के चेहरे से प्रकाश मान हो परन तु हमारे पास ये धन मिट्टी के बर्तनों में रखा है कि ये असीम सामर्द हमारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर की ओर से ठहरे हम चारों और से कलेश तो भोगते हैं, पर संकट में नहीं पड़ते, निरुपाय तो हैं, पर निराश नहीं होते, सताय तो जाते हैं, पर त्यागे नहीं जाते, गिराय तो जाते हैं, पर नाश नहीं होते, हम यीशु की मृत्यु को अपनी देह में हर समय लिये फिरते हैं कि यीशु का जीवन भी हमारी देह में प्रगट हो क्योंकि हम जीते जी, सरवदा यीशु के कारण मृत्यु के हाथ में सौपे जाते हैं कि यीशु का जीवन भी हमारे मरन हर शरीर में प्रगट हो सो मृत्यू तो हम पर प्रभाव डालती है और जीवन तुम पर और इसलिए कि हम में वही विश्वास की आत्मा है जिसके विश्य में लिखा है कि मैंने विश्वास किया इसलिए मैं बोला सो हम भी विश्वास करते हैं इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि जिसने प्रभु यिश्व को चिलाया वही हमें भी यिश्व में भागी जानकर चिलाएगा और तुम्हारे साथ अपने सामने उपस्तित करेगा क्योंकि सब वस्तुएं तुम्हारे लिए हैं ताकि अनुग्रेह भौतों के द्वारा अधिक होकर परमेश्वर की महिमा के लिए धन्यवाद भी बढ़ाए इसलिए हम हियाव नहीं छोड़ते यद्यपी हमारा बाहरी मनुशत्व नाश भी होता जाता है तो भी हमारा भीतरी मनुशत्व दिन प्रति दिन नया होता जाता है क्योंकि हमारा पल भर का हलका सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और अनंत महिमा उत्पन करता जाता है और हम तो देखी हुई वस्तूओं को नहीं परंतु अन देखी वस्तूओं को देखते रहते हैं क्योंकि देखी हुई वस्तूओं थोड़े ही दिन की हैं परंतु अन देखी वस्तूओं सदा बनी रहती हैं अध्याई पांच क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा प्रिथ्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ घर नहीं परन्तु चेर स्थाई है इसमें तो हम कहरते और बड़ी लालसा रखते हैं कि अपने स्वर्गे घर को पहन ले कि इसके पहनने से हम नंगे ना पाए जाए और हम इस टेरे में रहते हुए बोज से दबे कहरते रहे क्योंकि हम उतारना नहीं वरन और पहनना चाहते हैं ताकि वो जो मरनहार है जीवन में ढूप जाए और जिसने हमें इसी बात के लिए तयार किया है वो परमेश्वर है जिसने हमें बयाने में आत्मा भी दिया है सो हम सदा दाढ़स बांधे रहते हैं और ये जानते हैं कि जब तक हम देह में रहते हैं तब तक प्रभु से अलग हैं क्योंकि हम रूप को देख कर नहीं पर विश्वास से चलते हैं इसलिए हम डाढ़स पांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं इस कारण हमारे मन की उमंग ये है कि चाहे साथ रहें चाहे अलग रहें हम उसे भाते रहें क्योंकि अवश्य है कि हम सब का हाल मसीह के नियायासन के सामने खुल जाए कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किये हों पाए और मेरी आशा ये है कि तुम्हारे विवेक पर भी प्रकट हुआ होगा हम फिर भी अपनी बढ़ाई तुम्हारे सामने नहीं करते हैं वरन हम अपने विशे में तुम्हें घमंड करने का आवसर देते हैं कि तुम उन्हें उत्तर ना दे सको, जो मन पर नहीं वरन दिखावटी बातों पर घमंड करते हैं। यदि हम बेसुद हैं, तो परमेश्वर के लिए हैं, और यदि चैतन्य हैं, तो तुम्हारे लिए हैं। क्योंके मसीह का प्रेम हमें विवश कर देता है, इसलिए कि हम ये समझते हैं, कि जब एक सब के लिए मरा, तो सब मर गए, और वो इस निमित्त सब के लिए मरा, कि जो जीवित हैं, वे आगे को अपने लिए न जीएं, परंतु उसके लिए, जो उनके लिए मरा, और फिर जी सो अप से हम किसी को सरीर के अनुसार न समझेंगे, और यदि हमने मसी को भी सरीर के अनुसार जाना था, тогда भी अप से उसको ऐसा नहीं जानेंगे, सो यदि कोई मसी में हैं, तो वह नई श्रिष्टी है, पुरानी बाते बीद गई, देखो वे सब नई हो गई, और सब बाते परमेश्वर की ओर से है जिसने मसी के द्वारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया और मेल मिलाप की सेवा हमें सौब दी है अर्थात परमेश्वर ने मसी में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया और उनके अपराधों का दोस उन पर नहीं लगाया और उसने मेल मि अच्छन हमें सौंदिया है। अध्याय छे और हम जो उसके सह कर्मी हैं ये भी समझाते हैं कि परमेश्वर का अनुग्रह जो तुम पर हुआ व्यर्थ न रहने दो क्योंकि वो तो कहता है कि अपनी प्रसन्ता के समय मैंने तेरी सुन ली और उध्धार के दिन मैंने तेरी सहायता की। देखो अभी वो प्रसन्ता का समय है। देखो अभी वो उध्धार का दिन है। हम किसी बात में ठोकर खाने का कोई भी अवसर नहीं देते कि हमारी सेवा पर कोई धोश न आए। परन्तु हर बात से परमेश्वर के सेवकों की नाई अपने सदगुणों को प्रगट करते हैं। बड़े धैर्य से, क्लेशों से, दरिद्रता से, संकटों से, कोड़े खाने से, कैद होने से, हुल्लणों से, परिश्रम से, जाकते रहने से, उपवास करने से। पवित्रता से, ज्ञान से, धीरत से, क्रिपालुता से, पवित्र आत्मा से, सच्चे प्रेम से, सत्य के वचन से, परमेश्वर की सामर्त से, थार मिक्ता के हत्यारों से, जो दाहिने बाएं हैं। आदर और निरादर से, दुरनाम और सुनाम से, यद्यपी भर्माने वालों के ऐसे मालुम होते हैं तो भी सच्चे हैं, अंजानों के सद्रिश्य हैं तो भी प्रसिद्ध हैं, मरते हूँ के ऐसे हैं और देखो जीवित हैं, मार खाने वालों के सद्रिश्य हैं परन्तु प्रा बना देते हैं ऐसे हैं जैसे हमारे पास कुछ नहीं तो भी सब कुछ रखते हैं हे कुरुंतियों हमने खुल कर तुमसे बाते की हैं हमारा हिर्दय तुम्हारी और खुला हुआ है तुम्हारे लिए हमारे मन में कुछ सकेती नहीं पर तुम्हारे ही मनों में सकेती है अपने ल विश्वासियों के साथ अस्मान जुए में नजुतो, क्योंके धार्मिक्ता और अधर्म का क्या मेल जोल, जियोती और अंधकार की क्या संगती, मसीह का बलियाल के साथ क्या लगाव, विश्वासी के साथ अविश्वासी का क्या नाता, मूरतों के साथ परमेश्वर के मंदिर का क्या संबंद क्योंकि हम तो जीवते परमेश्वर के मंदिर हैं जैसा परमेश्वर ने कहा है कि मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला भिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर हूंगा और वे मेरे लोग होंगे इसलिए प्रभू कहता है कि उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला फिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर हूंगा और वे मेरे लोग हूंगे इसलिए प्रभु कहता है क्यों उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध वस्तु को मत छूँ तो मैं तुम्हें ग्रहन करूंगा और तुम्हारा पिता होंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगे ये सर्व शक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन ह अध्याए साथ का भय रखते हुए पवित्रता को सिध्ध करें हमें अपने हिर्दाय में जगा दो हमने ना किसी से अन्याय किया ना किसी को भिगाणा और ना किसी को ठगा मैं तुम्हें दोशी ठहराने के लिए ये नहीं कहता क्योंकि मैं पहले ही कह चुका हूं कि तुम हमारे हिर्दाय म मैं ऐसे बस गए हूँ, कि हम तुम्हारे साथ मरने जीने के लिए तैयार है, मैं तुमसे बहुत ही आप के साथ बोल रहा हूँ, मुझे तुम पर बड़ा खमंड है, मैं शान्ती से भर गया, अपने सारे कलेश में मैं आनंद स्याती भर पूर रहता हूँ क्योंकि जब हम मकी दुनिया में आये, तब भी हमारे शरीर को चैन नहीं मिला, परन्तु हम चारों ओर से कलेश पाते थे, बाहर लडाईयां थी, भीतर भयंकर बाती थी, तो भी दोनों को शान्ती देने वाले परमेश्वर ने, तितुस के आने से हमको शान्ती दे, और ना कि उसने तुम्हारी लालसा और तुम्हारे दुख और मेरे लिए तुम्हारी धुन का समचार हमें सुनाया, जिससे मुझे और भी आनंद हुआ, क्योंकि यद्दपी मैंने अपनी पत्नी से तुम्हें शोकित किया, परन्तु उससे पच्च्टाता नहीं, जैसा कि पहले पच पर इसलिए नहीं कि तुमको शोक पहुँचा, वरन इसलिए कि तुमने उस शोक के कारण मन फिराया, क्योंकि तुम्हारा शोक परमेश्वर की इच्छा के अनुसार था, कि हमारी और से तुम्हें किसी बात में हानी ना पहुँचे क्योंकि परमेश्वर भक्ती का शोक ऐसा पश्यताप उत्पन करता है जिसका परिराम उत्धार है और फिर उससे पच्छताना नहीं पड़ता परंतु सांसारिक शोक मृत्य उत्पन करता है सो देखो इसी बात से कि तुम्हें परमेश्वर भक्ती का शोक हुआ तुम में कितनी उत्तेजना और प्रत्युत्तर और रिस और लालसा और धुन और पल्टा लेने का विचार उत्पन हुआ तुमने सब प्रकार से ये सिद्ध कर दिखाया कि तुम इस बात में निर्दोश ह फिर मैंने जो तुम्हारे पास लिखा था वो ना तुम उसके कारण लिखा था जिसने अन्याय किया और ना उसके कारण जिस पर अन्याय किया गया परंतु इसलिए कि तुम्हारी उत्तेजना जो हमारे लिए है वो परमेश्वर के सामने तुम पर प्रगट हो जाए इसलिए हमें शान्ती हुई और हमारी इस शान्ती के साथ तितुस के आनंद के कारण और भी आनंद हुआ क्योंकि उसका जी तुम सब के कारण हरा भरा हो गया है क्योंकि यदि मैंने उसके सामने तुम्हारे विशे में कुछ खमण दिखाया तो लच्चित नहीं हुआ, परंतु जैसे हमने तुम से सब बातें सच सच कह दी थी, वैसे ही हमारा घमण दिखाना तितुस के सामने भी सच निकला, और जब उसको तुम सब के आग्याकारी होने का सुनना आता है, कि क्यों कर तुमने डरते और कापते हो उससे भेट की, तो का प्रेम तुम्हारी ओर और भी भड़ता जाता है, मैं आनंद करता हूँ, कि तुम्हारी ओर से मुझे हर बात में दाढ़स होता है अध्याए आट अभे भाईयों, हम तुम्हे परमेश्वर के उस सनुक्रह का समचार देते हैं, जो मकी दुनिया की कलीसियाओं पर हुआ है, कि क्लेश की बड़ी परिक्षा में, उनके बड़े आनंद और भारी कंगाल पन के बढ़ जाने से उनकी उदारता बहुत बढ़ गई उनके विशे में मेरी ये गवाही है, कि उन्होंने अपनी सामर्थ भर, वरन सामर्थ से भी बाहर, मन से दिया, इस दान में, और पवित्र लोगों की सेवा में भागी होने के अनुगरह के विशे में, हम से बार बार बहुत बिनती की, जैसी हमने आशा की थी, वैसी ही नह वरन उन्होंने प्रभु को फिर परमेश्वर की इच्छा से हमको भी अपने तई दे दिया इसलिए हमने तितुस को समझाया कि जैसा उसने पहले आरंभ किया था वैसा ही तुम्हारे बीच में इस दान के काम को पूरा भी कर ले सुजैसे हर बात में अर्थात, विश्वास, वचन, ग्यान और सब प्रकार के यत्र में और उस प्रेम में जो हम से रखते हो बढ़ते जाते हो वैसे ही इस दान के काम में भी बढ़ते जाओ मैं आज्या की रिती पर तो नहीं परंतु औरों के उत्सहा से तुम्हारे प्रेम की सच्चाई को परखने के लिए कहता हूँ तुम हमारे प्रभु येशु मसी का अनुक्रह चानते हो कि वो धनी होकर भी तुम्हारे लिए कंगाल बन गया ताकि उसके कंगाल हो जाने से तुम धनी हो जाओ और इस बात में मेरा विचार यही है क्योंकि ये तुम्हारे लिए अच्छा है जो एक वर्ष से ना तो केवल इस काम को करने ही में परंतु इस बात के चाहने में भी प्रथम हुए थे इसलिए अब ये काम पूरा करो कि जैसा इच्छा करने में तुम तयार थे वैसा ही अपनी अपनी पूजी के अनुसार पूरा भी करो क्योंकि यदि मन की तयारी हो तो दान उसके अनुसार ग्रहन भी होता है जो उसके पास है ना कि उसके अनुसार जो उसके पास नहीं ये नहीं कि औरों को चैन और तुमको क्लेश मिले, परन्तु बराबरी के विचार से इस समय तुम्हारी बढ़ती उनकी घटी में काम आए, ताकि उनकी बढ़ती भी तुम्हारी घटी में काम आए, कि बराबरी हो जाए, जैसा लिखा है कि जिसने बहुत बटोरा, उसका कुछ कम ना निकला, और परमेश्वर का धन्यवाद हो, जिसने तुम्हारे लिए वही उत्सहा, तितुस के हिरदय में डाल दिया है, कि उसने हमारा समझाना मान लिया, वरन्तु बहुत उत्सही होकर, वो अपनी इच्छा से तुम्हारे पास गया है, और हमने उसके साथ उ नहीं, परन्तु वो कलीसिया से ठहराया भी गया, कि इस दान के काम के लिए हमारे साथ जाए, और हम ये सेवा इसलिए करते हैं, कि प्रभु की महिमा और हमारे मन की तैयारी प्रकट हो जाए, हम इस बात में चौकस रहते हैं, कि उस उदारता के काम के विशय में, जिसकी सेवा हम करते हैं, कोई हम पर दोश ना लगाने पाए, क्योंकि जो बातें केवल प्रभु के ही निकट नहीं, परन्तु मनुश्यों के निकट भी भली हैं, हम उनकी चिंता करते हैं, और हमने उस उसके साथ अपने भाई को भेजा है, जिसको हमने बार बार परक्के बहुत बातों में उत्साही पाया है, परन्तु अब तुम पर उसको बड़ा भरोसा है, इस कारण वो और भी अधी कुछ साही है, यदि कोई तितुस के विशय में पूछे, तो वो मेरा साथी, और तुम कलीसियाओं के भेजे हुए और मसीही की महिमा है, सो अपना प्रेम और हमारा वो घवन्ड, जो तुम्हारे विशे में है, कलीसियाओं के सामने उन्हें सिध्ध करके दिखाओ। अध्याए नौ अब उस सेवा के विशय में, जो पवित्र लोगों के लिए की जाती है, मुझे तुमको लिखना आविश्यक नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारे मन की तैयारी को जानता हूँ, जिसके कारण मैं तुम्हारे विशे में, मकी दुनियों के सामने खमंड दिखाता हूँ, कि अख्या के लोग एक वर्ष से तैयार हुए हैं, और तुम्हारे उच्साह ने और बहतों को भी उभारा है, परन्तु मैंने भाईयों को इसलिए भेजा है कि हमने जो घमंड तुम्हारे विशे में दिखाया, वो इस बात में वेर्थ ना ठहरे, परन्तु जैसा मैंने कहा, वैसे ही तुम तयार हो रहो, ऐसा ना हो कि यदी कोई मकी दुनी मेरे साथ आए, और तुम्हें तयार ना पाए, तो क्या जाने इस भरोसे के कारण हम, ये नहीं कहते कि तुम लज्जित हो, इसलिए मैंने भाईयों से ये विनिती करना अवश्य समझा, कि वे पहले से तुम्हारे पास जाएं, और तुम्हारी उदारता का फल, जिसके विशय में पहले से वचन दिया गया था, तैयार कर रखें, कि ये दवाव से नहीं, परन्तु उदारता के फल के नई तैयार हो, परन्तु बात तो ये है, कि जो थोड़ा बोता है, वो थोड़ा काटेगा भी, और जो बहुत बोता है, वो बहुत काटेगा, हर एक जन, जैसा मन में ठाने, वैसा ही दान करे, न कुढ़ कुढ़ के, और न बाव से, क्योंकि परमेश्वर हर्श से देने वाले से प्रेम रखता है, और परमेश्वर सब प्रकार का अनुग्रह तुम्हें बहुतायत से दे सकता है, जिससे हर बात में और हर समय, सब कुछ, जो तुम्हें आवश्यक हो, तुम्हारे पास रहे, और हर एक भले काम के ल उसने कंगालों को दान दिया। उसका धर्म सदा बना रहेगा। सो जो बोने वाले को बीज और भोजन के लिए रोटी देता है। वो तुम्हें बीज देगा और उसे फलवंत करेगा और तुहारे धर्म के फलों को मढ़ाएगा। कि तुम हर बात में सब्प्रकार की उदारता के लिए जो हमारे द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद करवाती है। धन वान किये जाओ। क्योंकि सेवा के पूरा करने से ना केवल पवित्र लोगों की खटियां पूरी होती है। परन्तु लोगों की ओर से परमेश्वर का बहुत धन्यवाद होता है। क्योंकि सेवा से प्रमान लेकर परमेश्वर की महिमा प्रगट करते हैं। कि तुम मसीही के सू समाचार को मान कर उसके आधीन रहते हो। और उनकी और सबकी सहायता करने में उधारता प्रगट करते रहते हो। और वे तुम्हारे लिए प्रार्थना करते हैं। और इसलिए कि तुम पर परमेश्वर का बड़ा ही अनुग्रह है। तुम्हारी लालसा करते रहते हैं। परमेश्वर को उसके उस्तान के लिए, जो वर्णन से बाहर है, धन्यवात हो। अध्याय दस मैं वही पॉलुस जो तुम्हारे सामने दीन हूँ, परन्तु पीट पीछे, तुम्हारी ओर साहस करता हूँ, तुमको मसीही की नम्रता और कोमलता के कारण समझाता, मैं ये विन्यती करता, कि तुम्हारे सामने मुझे निर्भाय होकर साहस करना ना पड़े, जैसा मैं कितनों पर जो हमको शरीर के अनुसार चलने वाले समझते हैं, वीरिता दिखाने का विचार करता हूँ, क्योंकि यद्यपी हम शरीर में चलते फिरते हैं, तो भी शरीर के अनुसार नहीं लड़ते, क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं, पर गढ़ों को ढढ़ा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थी हैं, सो हम कलपनाओं को और हर एक उची बात को, जो परमेश्वर की पहिचान के विरोध में उठती हैं, खंडन करते हैं, और हर एक भावना को कैद करके, मसीही का आग्याकारी बना देते हैं, और तयार रहते हैं, कि जब तुम्हारा आग्या मानना पूरा हो जाए, तो हर एक प बातों को देखते हो, जो आखों के सामने हैं, यदि किसी का अपने पर ये भरोसा हो, कि मसीह का हूँ, तो वो ये भी जान लें, कि जैसा वो मसीह का है, वैसे ही हम भी हैं, क्योंकि यदि मैं उस अधिकार के विशय में और भी घमंड दिखाऊं, जो प्रभु ने तुम्हा आरे बिगाडने के लिए नहीं, पर बनाने के लिए हमें दिया है, तो लज्जित ना हूंगा, मैं ये इसलिए कहता हूं, इप पत्रियों के द्वारा तुम्हें डराने वाला ना ठहरूं, क्योंकि कहते हैं, कि उसकी पत्रियां तो गंभीर और प्रभावशाली हैं, जो ऐसा कहता है, वो ये समझ रखे, कि जैसे पीठ पीछे पत्रियों में हमारे वचन हैं, वैसे ही तुम्हारे सामने हमारे काम भी होंगे क्योंकि हमें ये हियाव नहीं, कि हम अपने आपको उन में से कितनों के साथ गिनें, या उन से अपनों को मिलाएं, जो अपनी प्रशंसा करते हैं, और अपने आपको आपस में नाप तौल कर, एक दूसरे से मिलान करके मूर्ख ठहरते हैं, हम तो सीमा से बाहर घमंड कदापी न करेंगे, परन्तु उसी सीमा तक जो परमिश्वर ने हमारे लिए ठहरा दी है, और उसमें तुम भी आ गए हो, और उसी के अनुसार भी करेंगे, क्योंकि हम अपनी सीमा से बाहर अपने आपको बढ़ाना नहीं चाहते हैं, जैसे कि तुम तक ना पहुँचने की दशा में होता, वरन्त, मसीही का सूसमाचार सुनाते हुए तुम तक पहुच चुके हैं, और हम सीमा से बाहर औरों के परिश्रम पर खमन नहीं करते, परन्तु हमें आशा है कि जयों जयों तुम्हारा विश्वास बढ़ता जाएगा, तयों तयों हम अपनी सीमा के अनुसार तुम्हारे कारण और भी बढ़ते जाएंगे, कि हम तुम्हारे सिवानों से आगे बढ़कर सू समाचार सुनाएं और ये नहीं कि हम औरों की सीमा के भीतर बने बनाए कामों पर घमंड करें परंतु जो घमंड करें वो प्रभू पर घमंड करें क्योंकि जो अपनी बढ़ाई करता है वो नहीं परंट जिसकी बढ़ाई प्रभू करता है वही ग्रहन किया जाता है अध्याए ग्यारा यदे तुम मेरी थोड़ी मुर्खता सह लेते तो क्या ही भला होता हाँ मेरी सह भी लेते हो क्योंकि मैं तुम्हारे विशे में ईश्वरिय धुन लगाए रहता हूँ इसलिए कि मैंने एक ही पुरुष से तुम्हारी बात लगाई है कि तुम्हें पवित्र कुमारी की नाई मसीह को सौपतो परंतु मैं डरता हूँ कि जैसे सांप ने अपनी चतुराई से हव्वा को बहकाया वैसे ही तुम्हारे मन उस सिधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए कहीं भरष्ट ना किये जाएं यदि कोई तुम्हारे पास आकर किसी दूसरे यूशु को प्रचार करे जिसका प्रचार हमने नहीं किया या कोई और आत्मा तुम्हें मिले जो पहले ना मिला था या और कोई सूसमाचार जिसे तुमने पहले ना माना था तो तुम्हारा सहना ठीक होता मैं तो समझता हूँ कि मैं किसी बात में बड़े से बड़े प्रेरितों से कम नहीं हूँ यदि मैं वक्तव्य में अनारी हूँ तो भी घ्यान में नहीं वरन हमने इसको हर बात में सब पर तुम्हारे लिए प्रकट किया है, क्या इसमें मैंने कुछ पाप किया, कि मैंने तुम्हे परमेश्वर का सू समचार सेंत मेंत सुनाया, और अपने आपको नीचा किया कि तुम मुचे हो जाओ, मैंने और कलीसियाओं को लूटा, अर्थार मैंने उनसे मजदूरी ली, ताकि तुम्हारी सेवा करूं, और जब तुम्हारे साथ था, मुझे घटी हुई, तो मैंने किसी पर भार नहीं दिया, क्योंकि भाईयों ने मकी दुनिया से आकर मेरी घटी पूरी की, और मैंने हर बात में अपने आपको तुम पर भार होने से रोका और रोके रहूंगा, यदि मसीह की सच्चाई मुझ में है, तो अख्या देश में कोई मुझे इस खमंड से ना रोकेगा, किसलिए, क्या इसलिए, कि मैं तुम से प्रेम नहीं रखता, परमिर्श्वर ये जानता है, परंतु जो मैं करता हूँ, वही करता रहूंगा, कि जो लोग ताउं ढूंड करते हैं, उसमें वे हमारे ही समान ठहरें, क्योंकि ऐसे लोग जूठे प्रेरित और चल से काम करने वाले और मसीह के प्रेरितों का रूप धरने वाले हैं, और ये कुछ अचम्भे की बात नहीं, क्योंकि शैतान आप भी जो तिरमय स्वर्ग दूत का रूप धारन करता है, सो यदि उसके सेवक भी धर्म के सेवकों का सा रूप धरें, तो कुछ बड़ी बात नहीं, परन्त उनका अंत, उनके कामों के अनुसार होगा। अनुसार नहीं, पर मानो मुर्खता से ही कहता हूँ, जबकि बहुत लोग शरीर के अनुसार घमंड करते हैं, तो मैं भी घमंड करूँगा। तुम तो समझतार होकर आनंद से मूर्खों की सह लेते हो। क्योंकि जब तुम्हें कोई दास बना लेता है, या खा जाता है, या फसा लेता है, या अपने आपको बड़ा बनाता है, या तुम्हारे मूपर थपड मारता है, तो तुम सह लेते हो। मेरा कहना अनादर ही की रीती पर है, मानो की हम निर्बल से थे, परंतु जिस किसी बात में कोई हियाप करता है, मैं मूर्खता से कहता हूँ, तो मैं भी हियाप करता हूँ, क्या वे ही इबरानी है, मैं भी हूँ, क्या वे ही इस्राइली है, मैं भी हूँ, क्या वे ही इबरा हीम के वंच हैं मैं भी हूँ क्या वे ही मसीह के सेवक हैं मैं पागल किनाई कहता हूँ मैं उनसे बढ़ कर हूँ अधिक परिश्रम करने में बार बार कैद होने में कोड़े खाने में बार बार मृत्यू के जोखिमों में पांच बार मैंने यहूदियों के हाथ से 39-49 कोड़े खाए तीन बार मैंने बेते खाई एक बार पत्थर वहा किया गया तीन बार जहाज जिन पर मैं चड़ा था तूट गए एक राध दिन मैंने समुत्र में काटा मैं बार बार यात्राओं में नधियों के जोखिमों में डाकूओं के जोखिमों में, अपने जाती वालों से जोखिमों में, अन्य जातियों से जोखिमों में, नगरों में के जोखिमों में, जंगल के जोखिमों में, समुद्र के जोखिमों में, जूठे भाईयों के बीच जोखिमों में, परीश्रम और कष्ट में, बार बार जाकत रहने में भूख प्यास में बार बार उपवास करने में जाडे में उघाडे रहने में और और बातों को छोड़ कर चिनका वरणन मैं नहीं करता सब कली सियाओं की चिंता प्रति दिन मुझे दबाती है किस की निर्बलता से मैं निर्बल नहीं होता किस के ठोकर खाने से मेरा जी नहीं दुखता यदि खमंड करना अवश्य है तो मैं अपनी निर्बलता की बातों पर करूंगा प्रभु येशु का परमेश्वर और पिता जो सदा धन्य है जानता है कि मैं छूट नहीं बोलता दमिश्क में अरितास राजा की ओर से जो हाकिम था उसने मेरे पकड़ने को दमिश्कियों के नगर पर पहरा बैठा रखा था मैं टोकरे में खिलकी से होकर भीत पर से उतारा गया और उसके हाद से बच निकला अथ्याए बारा यद्यपी घमंड करना तो मेरे लिए ठीक नहीं तो भी करना पड़ता है सो मैं प्रभु की दिये दर्शनों और प्रकाशों की चर्चा करूँगा मैं मसीह में एक मनुष्य को जानता हूं चौदह वर्शुए की ना जाने दे सहित ना जाने दे रहित परमेश्वर जानता है ऐसा मनुष्य तीसरे स्वर्ग तक उठा लिया गया मैं ऐसे मनुष्य को जानता हूं ना जाने दे सहित ना जाने दे रहित परमेश्वर ही जानता है की स्वर्ग लोग पर उठा लिया गया और ऐसी बाते सुनी जो कहने को नहीं और जिन का मुपर लाना मनुष्य को उचित नहीं ऐसे मनुष्य पर तो मैं घमंड करूंगा परन्तु अपने पर अपनी निर्बलताओं को छोड़ अपने विशे में घमंड ना करूंगा क्योंकि यदि मैं घमंड करना चाहूं भी तो मुर्ख ना हूंगा क्योंकि सच बोलूंगा तो भी रुक जाता हूं ऐसा ना हो कि जैसा कोई मुझे देखता है या मुझे से सुनता है मुझे उससे बढ़ कर समझे और इसलिए कि मैं प्रकाशों की बहुतायत से फूलना जाऊं मेरे शरीर में एक काटा चुभाया गया अर्थाद शैतान का एक दूर कि मुझे घूसे मारे ताकि मैं फूलना जाऊं इसके विशे में मैंने प्रभू से तीन बार विनिती की मैं तेरे लिए बहुत है क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता से सिद्ध होती है इसलिए मैं बड़े आनंद से अपनी निर्बलताओं पर घमंड करूंगा कि मसीही की सामर्थ मुझे पर छाया करती रहे इस कारण मैं मसीही के लिए निर्बलताओं और निंदाओं में और दरिद्रता में और उब्द्रवों में और संकटों में प्रसन्न हूँ क्योंकि जब मैं निर्बल होताओं तभी बलवंत होताओं मैं मुर्क तो बना परन्तु तुम्ही ने मुझ से ये बर्बस करवाया तुम्हें तु मेरी प्रशंसा करनी चाहिए थी, क्योंकि यद्दिपी मैं कुछ भी नहीं, तो भी उन बड़े से बड़े प्रेरितों से, किसी बात में कम नहीं हूँ, प्रेरित के लक्षन भी, तुम्हारे बीच सब प्रकार के धीरच सहित चिन्नों, और अध्भुत कामों और सामर्थ के कामों में दिखाए गए, तुम कौन सी बात में और कलीसिया से कम थे, केवल इसमें, कि मैंने तुम पर अपना भार ना रखा, मेरा ये अन्यायक शमा करो, देखो, मैं तीसरी बार तुम्हारे पास आने को तैयार हूँ, और मैं तुम पर कोई भार ना रखू क्योंकि मैं तुम्हारी संपत्ती नहीं, वरन तुम ही को चाहता हूँ, क्योंकि लड़के बालों को माता पिता के लिए धन बटोरना ना चाहिए, पर माता पिता को लड़के बालों के लिए, मैं तुम्हारी आत्माओं के लिए बहुत आनंद से खर्च करूँगा, वरन आ से प्रेम रखोगे। ऐसा हो सकता है कि मैंने तुम पर बोज नहीं डाला। परंतु चतुराई से तुम्हें धोखा देकर फसा लिया। भला जिने मैंने तुम्हारे पास भेजा। क्या उनमें से किसी के द्वारा मैंने च्छल करके तुमसे कुछ ले लिया। मैंने तितुस को समझा कर उसके साथ उस भाई को भेजा। तो क्या तितुस ने च्छल करके तुमसे कुछ लिया। क्या हम एक ही आत्मा के चलाए न चले। क्या एक ही लीक पर न चले। तुम अभी तक समझ रहे होगे कि हम तुम्हारे सामने प्रत्युत्तर दे रहे हैं। हम तो परमेश्वर को उपस्थित जानकर मसीह में बोलते हैं। और हे प्रियो सब बातें तुम्हारी उन्नती ही के लिए कहते हैं। क्योंकि मुझे डर है कहीं ऐसा ना हो कि मैं आकर जैसा चाहता हूं वैसे तुम्हें ना पा। और मुझे भी जैसा तुम नहीं चाहते वैसा ही बाओ कि तुम में जगडा, डाह, क्रोध, विरोध, इर्शा, चुगली अभिमान और बखेडे। और मेरा परमेश्वर कहीं मेरे फिर से तुम्हारे यहां आने पर दबाव डाले। और मुझे बहुतों के लिए फिर शोग करना पड़े। जिन्होंने पहले पाक किया था और उस कंदे काम और व्यभिचार और लुच्पन से जो उन्होंने किया मन नहीं फिराया। अध्याए तेरा अब तीसरी बार तुम्हारे पास आता हूँ। दो या तीन गवाहों के मुझे हर एक बात ठहराई जाएगी। जैसे मैं जब दूसरी बार तुम्हारे साथ था सो वैसे ही अब दूर रहते हुए उन लोगों से जिन्होंने पहले पाक किया। और अन्य सब लोगों से अब पहले से कहे देता हूँ कि यदि मैं फिराऊंगा तो नहीं छोड़ूंगा। तुम तो इसका प्रमान चाहते हो कि मसी मुझ में बोलता है जो तुम्हारे लिए निर्बल नहीं परंतु तुम में सामर्थी है। वो निर्बलता के कारण क्रूस पर चढ़ाया तो गया तो भी परमेश्वर की सामर्थ से जीवित है। हम भी तो उसमें निर्बल हैं परंतु परमेश्वर की सामर्थ से जो तुम्हारे लिए है उसके साथ जीएंगे। अपने आपको पर्खो कि विश्वास में हो की नहीं अपने आपको जाचो क्या तुम अपने विशे में ये नहीं जानते कि ये शू मसी तुम में है नहीं तो तुम निकम में निकले हो पर मेरी आशा है कि तुम जान लोगे कि हम निकम में नहीं और हम अपने परमेश्वर से ये प्रार्थना करते हैं कि तुम कोई बुराई न करो इसलिए नहीं कि हम खड़े देख पड़ें पर इसलिए कि तुम भलाई करो चाहे हम निकम में ही ठहरें क्योंकि हम सत्य के विरोध में कुछ नहीं कर सकते पर सत्य के लिए कर सकते हैं जब हम निर्बल हैं और तुम बलवन्त हो तो हम आनंदित होते हैं और ये प्रार्थना भी करते हैं कि तुम सिध्ध हो जाओ इस कारण में तुम्हारे पीट पीछे ये बाते लिखता हूं कि उपस्थित होकर मुझे उस अधिकार के अनुसार, जिसे प्रभु ने बिगारने के लिए नहीं, पर बनाने के लिए मुझे दिया है, कडाई से कुछ करना ना पड़े निदान, हे भायों, आनन्दित रहो, सिध्ध बनते जाओ, डाढ़स रखो, एक ही मन रखो, मेल से रहो, हर प्रेम और शान्ती का दाता, परमेश्वर तुम्हारे साथ होगा एक दूसरे को पवित्र चुम्बन से नमस्कार करो, सब पवित्र लोग तुम्हे नमस्कार करते हैं, प्रभु यिश्व मसी का अनुग्रहे और परमेश्वर का प्रेम, और पवित्र आत्मा की सहभाकिता, तुम सब के साथ होती रहे झाल झाल